छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्टन लाते हैं मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसी टिप्स जिसे जानकर आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि काश ही बात मुझे पहले पता होती किसी भी काम को कंप्लीट करने के लिए रियल मुटिविशन की अवशकता होती है और एक बार मुटिवेट हो जाने के लिए आप उस काम को करने के लिए तयार होते हैं आप ये ज़रूर जानना चाहोगे कि लाइफ में पैसा कितना महत्वपून है और हम में से हर व्यक्ति अच्छे से जानता है कि लाइफ में पैसा बहुत महत्वपून है लाइफ में बड़ा बनना है तो पैसा चाहिए आगे बढ़ना है तो पैसा चाहिए मतलब कुछ भी करना है तो पैसा चाहिए बिजनस शुरू करना है पैसा चाहिए सब यही सोचते हैं कि काश मेरे पास इतना पैसा होता कि मेरे पास बंगला होता गाड़ी होती और एक ऐसा अच्छा बिजनस होता जो खूब चले लगातार चले और चलता रहे आज भारत में 80 प्रतुषत युवा बिजनस करना चाहते हैं पर उनके पास बिजनस का स्टाट अप करने के लिए बिल्कुल भी पैसा नहीं होता ये बात सच है कि बिजनस को शुरू करने के लिए पैसा जुरूरी होता है लेकिन आप बिना पैसे के भी बिजनस शुरू कर सक उसमें जिरो से बिजनस शुरू किया और एक बहुत बड़ा कीरती मांस थापित किया और इसका मैं एक रियल एक्जामपल हूँ और आप जानते हैं कि मैं केवल अपने experience की वही बात शियर करता हूँ जो practically अपनी company में implement करता हूँ एक चीज मैं आपको और बताना चाता हूँ जो आप भली भाती जानते हैं कि जंगल में सबसे बड़ा जानवर जो होता है वो हाथी होता है सबसे उचा जानवर जिरा और वही अगर चतुराई की बात करें तो सबसे चतुर लोम्री होती है लेकिन तेजी की बात करें तेज र शेर हर वक्त, हर प्राणी के अंदर अपना एक शिकार देखता है, उसे पता होता है, no risk, no gain, और इसलिए शेर हमेशा रिस्क लेने के लिए तयार होता है, और इसलिए कहा जाता है, where there is a will, there is a way, शेर के लिए दुनिया का प्रतियक प्राणी एक भोजन होता है, उसी तरह आप आपको भी दुनिया के प्रतियक प्राणी में, प्रतियक व्यक्ती में एक क्लाइंट नजर आना चाहिए, आपको यह महसूस होना चाहिए, कि इस व्यक्ती के साथ मैं बिजनस किस तरह से कर सकता हूँ, शेर को सब कुछ आसान लगता है, उसी तरह बिजनस्मेन का दिमाग इस तरह का होना चाहिए, कि उसे हमेशा यह महसूस हो, कि जो मैं सोचता हूँ, वो मैं कर सकता हूँ, मैं आपको एक रियल एक्जामपल बताता हूँ, जिन में सिर्फ दिमाग लगाया, थोड़ा सा ट्रिक लगाया, और काम करना शुरू किया, और निरंतर आगे बढ़ता चला गया, बिजनस में स्केलेबिलिटी अगर हो, अगर किसी भी बिजनस में स्केलेबिलिटी है, तो इस बिजनस को बहुत आसानी से, बहुत सारे माध्यम से स्केल किया जा सकता है, वही आप बहुत सारे लोगों के साथ कॉलिबरेशन करके भी अपने बिजनस को स्केल सकते हैं, partnership के माध्यम से कर सकते हैं, investors द्वारा लगाए गई पूंजी से भी अपने व्यापार को scalable कर सकते हैं, friends आप में से बहुत सार लोग जानते हैं कि Apple वर्ड का सबसे best brand है, और Steve Jobs इसके founder है, आपको जानके आश्यार होगा कि Apple जो mobile phone company है, laptop company है, gadgets and electronics company है, वो अपना खुद कोई भी product नहीं बनाते, आपल जैसी company, Foxconn से सारा material खरीती हैं, क्योंकि Apple के सारे के सारे product, designed in California है, assembled in China है and all the parts are provided by the Foxconn, लेकि उसके बावजूद भी, वो दुनिया के सबसे number one company बन गई, दूसरा example Facebook है, Facebook एक ऐसी user friendly website है, जिसके founder Mark Zuckerberg है, Mark Zuckerberg में एक ऐसी website बनाई, जो बहुत ज़्यादा user friendly है, और user friendly होने की वज़ा से, Facebook को बहुत अदिक काम Facebook पर नहीं करना होता, उन्हें तो केवल उस site को maintenance के रूप में उसको regular maintain करना होता है, जो user है, वही इस website पर videos, photos, images, content, text, post करते रहते हैं, जिसकी वज़ा से बहुत बढ़ा data bank Facebook पर आ गया, बहुत सारे लोग उसके friendly user बन गए, और आगर आप देखें, तो हिंदुस्तान में जितनी जंशंख्या हमारे देश की है, उससे ज़्यादा Facebook के active user हैं, जिसकी वज़ा से बहुत सारे लोग अपने product, अपनी services को advertise करने के लिए Facebook को पैसा देना लगे, और Facebook की income ही केवल लोगों से advertisement के माध्यम से पैसा कमाने की हैं, इसके लावा बहुत सारे ऐसे example हैं, जैसे Ola जिनकी अपनी खुद की कोई कार नहीं है, लेकिन उसके बाद भी बहुत बड़ी company बन गई, जो taxi services पोवाइड करती हैं, Ola, Uber, ऐसे बहुत सारे example हैं, इसके लावे एक example में आपको और बताता हूँ, redbus.in, जिसका जिक्र मेने अपनी पिछली वीडियो में किया है, अगर आप redbus.in से related जो भी information चाहते हैं, तो i button पर click करके, आप मेरी वो video वो detail देख सकते हैं, जो आपको बहुत बड़ी information देगी, अगर हम list लेकर बैठें, तो हजारों ऐसे example हैं, जिनसे हम यह चीज समझ सकते हैं, जिनका अपना कोई product नहीं है, वो केवल service provider है, या first party to third party के साथ मिलकर काम करते हैं, privago.com, makemytrip.com, OYO, यात्रा, मंत्रा, ऐसी बहुत सारे site, जो केवल, वो services provide करने का काम करती हैं, और एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक, जानकारी को पहुचाने का काम करती हैं, बिना पैसे के भी business किया जा सकता है, इसी तरह कोई भी व्यक्ति, अगर अपना business शुरू करन चाता है, तो कोशिश करें, कि कम से कम investment में, जादा से जादा return आए, जैसे third party related business, बहुत सारे लोग third party related material supply का का काम करते हैं, एक व्यक्ति से material लेते हैं, और दूसरे को provide करते हैं, ऐसे बहुत सारे example हैं, जैसे इंडिया में indiamark.com, exporters india.com, और china में alibaba.com, जिनका अपना business नहीं है, वो किवल buyer, seller, importer, और exporter को सुविधा परदान करते हैं, जहां वो आपस में एक दूसरे के साथ transaction कर सकते हैं, इसके अलावा बहुत सारे लोग नए नए concepts पर काम कर रहे हैं, जैसे manpower consultancy, जैसे work from home, like housekeeping department, ये वो लोग हैं, जो age से लेकर दूसरे व्यक्ति तक support provide कर करते हैं, और उनकी earning उन लोगों से होती है, आप खुद की website बना कर भी आज affiliate marketing के माध्यम से, blog writing के माध्यम से, content writing के माध्यम से, और इसके अलावा YouTube channel बना कर भी बहुत अधिक पैसा कमा सकते हैं, ऐसे बहुत सारे काम हैं, जहां पर investment या तो zero होती है, या बिलकुल ना के बर लावर होती है, और income अगर देखा जाए, तो बहुत बड़ी और अच्छी income आप आसानी से generate कर सकते हैं, यदि आपके पास कोई अच्छा business idea है, तो आप investors के साथ को allocation करके, और अपने business को दूसरे लोगों के साथ share करके भी बहुत बड़ा business कर सकते हैं, startup funding लेकर भी आप अप data funding से related बहुत सारे videos, जैसे investors कैसे घूंडे, investors के लिए proposal कैसे design करें, और proposal design करने के बाद meeting में उसको कैसे represent करें, ये सारे informative video मेरे YouTube चैनल पर आप देख सकते हैं, उसके लावा आप business करने के लिए सिर्फ पैसा नहीं, दिमाग की जुरूत होती है, यदि आप अपने दिमाग का सही तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आप बहुत ही छोटो निवेश में या ना के बरावर निवेश में बहुत बड़ा व्यापार कर सकते हैं, हर कोई हर चीज नहीं कर सकता, लेकिन हर व्यक्ति कोई ना कोई एक काम जरूर बहुत अच्छे से कर सकता, जरूरत है तो के इवन में आपको हर वो सफलता प्राप्त होगी जिसे पाने का हक आपको है जिसे पाने के बारे में जोश, जज़बा और जुनून आपके मन में हैं मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा और आपकी काम्याभी में ये बहुत ही अच्छा मात दर्शन करेगा यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर लिखें और अपने दोस्तों के साथ वाट्साप और फेस्बुक पर इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें फ्रेंड्स मां डॉक्टरामित महेश्वरी आपके सुनर भविश्य की कामना करता हूँ जय हिंद जय भारत